केंद्रियय ग्री मंत्री सीयम जेरम ठाकोर ने भी बधाई दी है जो की बहुत ही गर्ब का विश्य है एफबी अजित चेन ने बताया कि नैशनल क्राइम ब्यूरो के 19 मानकों के अधार पर महिला क्राइम, पब्लिक सर्विस, प्रॉपर्टी क्राइम, पुलिस की लोगों से सहभागिता और जन्ता के राए के बाद ही नादोन थाना को स्रिस्ट थाना का अबोर्ट दिया गया है जिस पर पुलिस थाना नादोन के करमचारी बधाई के पात रहे है हमको information मिली है कि केंदर सरकार द्वारा, MHA द्वारा जो है जो criteria जिसमें best police stations का chain किया जाता है देश में उसमें ही हिमाचल परदेश का best police station जो है थाना नादोन को गोशित किया गया जो कि हमारे लिए बहुत गरव की बात है यह जो criteria है सन 2015 में मानिय प्रदानमंतरी जी ने डीजी पीज कांफरेंस गुजरात में रखा था जहां पे उन्होंने कहा था कि police stations को, पूरे देश बर के police stations को किसी ने किसी criteria parameter के अंतरकत आंका जाना चाहिए ताकि हमारी performance भी improve हो और हमको पता चले कि हमारे को कहां improvement करने का scope है और policy भी इसी तरह से device की जाए उसके बाद National Crime Record Bureau यानि NCRB को जो है यह जिम्मा सौपा गया उसमें 19 criteria पे पूरे देश बर के police stations को आंका गया है जिसमें crime against women, property crime, NDPS act के अंतरकत अलग अलग धाराओं के अंतरकत जो केस पंजी की रत किये गए उनका एक criteria है दूसरा service delivery, approachability towards police और citizen feedback का जो एक aspect है उसके अंतरकत NCRB ये चैन करती है लग बग 15,5-15,000 total police stations में से top 10 police stations का चैन किया जाता है हमारे लिए बहुत गरव की बात है और प्रोटसाहन की बात है कि हमें जो है ये award हिमाचल परदेश के सभी police stations में से best police station को का करा का जो award दिया गया केंदर सरकार द्वारा थाना नदौन को वो हमारे लिए खासकर field functionaries के लिए बहुत प्रोटसाहन का विशे रहा है क्योंकि खासकर करोना के समय में भी हमको ये जो 2019 के लिए best police station का award हिमाचल परदेश में मिला है हमको प्रोटसाहन ना सिर्फ केंदर सरकार बलकि राजे सरकार की तरफ से भी और जो support राजे सरकार और police headquarter में senior officers डीजीपी साथ दौरा जो हमको support time to time मिलती रही है उसी का असर है कि यहां के field functionaries और हम सब लोग जो है इस award को प्राप्त करने में सक्षम हुए हमारा यही target रहेगा यहां से आगे बढ़ते हुए कि हम और कोशिश करें और मेहनत करें अपने system को और improve करें ताकि अगले साल हम इस ना सिर्फ हिमाचल बलकि पूरे देश बर के top 10 police थानों में अपना स्थान बना पगए